हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मेकैनिकल टेखिंदी फ्रेंड्स आज की इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि मोटर साइकल के एक्जॉस्ट सिस्टम से होते हुए मफलर यानी की साइलेंसर से जो धुआ निकलता है वो किन-किन कार्णों से निकलता है आप सबने गौर किया हो सेंसर है वहां से निकलता है वो आपको दिखाई देगा तो फ्रेंड्स यह जो रंग होते है अलग-लग करकर जो धुआ होता है आप इससे भी जान सकते हो कि मोटर साइकल के इंजन या बागी किसी कॉंपोरेंट्स में कहां पे प्रॉब्लम है जिसके वैसे धुआ निकल र कर ले अपर जो प्राइम रिजन होता है जिसके वैसे मोटर साइकल के सालेंस अब से धुआ निकलता है वो होता है यह पिस्टन क्रैंक साफ़ की असेंबली होती है और इसका कॉंपोनेंट्स यह जो हमारा है यह जो पिस्टन रिंग है इसके वजह से ही मोश्य आपको इसे नहीं और मैं आपको पहले ये बताता हूं कि यह डिया पी काम क्या करता है देखिए हमारे पास यह हमारे पास एक स्रेंडर ब्लॉक ही यहां पर आप देख सकते हो cylinder है अब यह जो piston है वो कुछ इस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर में रहता है ठीक है यह जो अंदर में आप जतना भी area देख रहे हूँ इसके अंदर में piston का up and on up and on movement होते रहता है और यह जो piston ring है जिसके बारे मैंने आपको बताया वो क् cylinder का यह जो wall है उसको seal कर देता है पूरी तरह से यानि कि इधर जो हमारा air और जो हमारा petrol है वो नीचे नहीं जा सकता है और just इसके नीचे में ओके मैं आपको दिखाता हूँ इसके नीचे से क्या होता है कि engine oil यानि कि जो mobile होता है उसका spray होता है तो इसकी भी जिमदारी piston ring की होती है कि जो हमारा ceiling है वो बढ़ियां से रहे और जो engine oil है वो उपर नहीं जाए यानि कि engine oil और जो petrol है वो आपस में mix नहीं हो इसकी पूरी जिमदारी होती piston ring की अब अगर piston ring का जो ceiling है वो खराब हो जाए ठीक है और जो piston के movement के time पे जो नीचे से engine oil है जो उपर combustion chamber है जो इस area जहां पे हमारा air और petrol जलता है जिससे कि engine power produce करता है अगर उस area में engine oil यानि कि जिसे बहुसे लोग मोबिल भी कहते हैं तो मोबिल अगर आ जाए मोबिल पेट्रोल के साथ mix हो जाए और यह जो mixture है वो burn हो जाए उसका combustion हो जाए वो जल जाए इस area में तो फिर क्या होगा उसी के वज़ा से आपको mostly black color का या फिर blue color का जो हमारा exhaust धुआ निकलता है वो दिखाई देता है तो पहला reason है जब हमारा piston link अपना काम सही से नहीं करे और ceiling जो है वो ठीक नहीं हो अब एक और जुड़ा हुआ है mobile जरूरी नहीं कि सिर्फ piston link के खराब होने से ही मिलता है जब यह खराब हो जाए निचे से हमारा engine oil spray हो रहा है जो कि इसके lubricate करने के लिए हो रहा है piston और बाकी चीजों के lubricate करने के लिए हो रहा है वो उपर चले जाए combustion chamber में और फिर वहाँ पर जाके petrol से मिल जाए तो इस वज़ा से भी होता है तो आपको दो चीत पहले दान में रखना है कि piston ring या तो खराब गुआ है या तो जो cylinder का बोर है वहाँ पे कुछ problem है ये दो point है अब एक और important point है जिसके आपको धुआ दिखाई देगा खास करके वो तब दिखाई देता है जब आप देखोगे कि आप accelerator ले रहे हो तेजी से या पर accelerator छोट रहे हो और उस time पे आपको ध कीमसिंग हो रहा है पिट्रोल के साथ दूसरा आपको चेक करना है coolant का level ठीक है जो coolant वगर होता है बहुत से गाड़ी ओंधा करने के लिए इन जनको coolant का level भी check करना है और आपको coolant का level कम दिखाई दे फिर आपको चेक करना कि coolant का कहीं से leak तो नहीं हो रहा है अगर leak नही जाता है इस combustion chamber cylinder की अंदर में मैं आपको समझाता हूँ वो कैसे आता है इसके लिए हमारा जो head है वो help करने वाला है अब देखिए जब cylinder head का जो head gasket है यह वाला जो gasket यहाँ पर होता है जो की cylinder head और cylinder जो block है इससे आपस में seal करता है तो अगर head gasket कट जाए तो उससे भी क्या होता है कि coolant या फिर water वगरा अंदर आ जाता है इसके अलावा अगर head gasket में problem नहीं है तो कई बार क्या होता है कि लगतार यूज़ होने के वज़ए से जो head है वो कहीं न कहीं से crack कर जाता है बहुत बार से देखा गया है crack कर जाता और leakage जो हो जाता और ceiling जो हो हट जाता है इसके अलावा अगर जो हमारा valve है वो सही से काम नहीं करें अगर valve के आप आसपास से कहीं भी leakage हो जाए तो इस वज़ा से भी क्या होता है कि coolant आपको दिखाई देगा और जब coolant या फिर water वगरा चला जाता है cylinder के अंदर में तो उस time पे ज़्यादा तर आपको white smoke दिखाई देगा जब engine के cylinder के अंदर में जो air और fuel यानि की जो हवा और पेट्रोल की मातरा जो mission है वो सही नहीं हो और ज़्यादा पेट्रोल आ जाए और ज़्यादा पेट्रोल बर्न हो ज़्यादा पेट्रोल जले तो उस वज़ए से भी आपको black या फिर blue smoke दिखाई देगा आपके से और मैं आपको बताता हूं कि ऐसा कब होता है जब या तो आपका जो air filter है motorcycle का वो cloud हो जाए वो jam हो जाए और air जो पास हो रहा वो ज्यादा पास नहीं हो पाए तो air ज्यादा आएगा ने पेट्रोल ज्यादा आएगा इसके लाब अगर आपके motorcycle में कार्भूरेटर है तो क rich mixture और rich mixture का मतलब होता है कि ज्यादा petrol आजाए तो उससे क्या होगा ज्यादा petrol जालेगा और आपको कारा धुआ दिखाई देगा इसके लाब अगर आपका fi bike है fuel injected bike है तो जो fuel का injector वो सही से काम नहीं कर रहा है जो fuel का line है वो अगर किसी वाज़ास से clogged वगरा हो जाए तो इस case में भी आपको black smoke दिखाई देने वाला आपके गाड़ी के exhaust से और ये जो दो तिन चीजी है वो उसमें जो है वो बहुत जादा खर्च होता नहीं नहीं आपको engine खोलना पड़ता है जस्ट आपको air filter चेक करना होता है या फिर आप कारबोटर की setting tuning भी कर सकते हो या फिर आपको fuel injected है तो fuel injection जो system है आपको वहाँ पर चेक करना होता है और इस तरह से यह जो आपका problem है वो आप ठीक कर सकते हो तो friends बहुत असान लबजों में कहें तो अगर जो cylinder block है और जो cylinder head है इनका जो आपस में ceiling है अगर वो ceiling टूट जाए gasket के वज़ा से या किस और वज़ा से दो धुआ निकलता है और दूसरा जो हमारा piston ring के वज़ा से यह जो ceiling बन रहा है cylinder wall के अंदर में अगर यह ceiling किसी वज़ा से या तो piston ring के वज़ा से cylinder wall के वज़ा से यह ceiling टूट जाए तो उससे भी क्या होता है कि आपको धुआ दिखाई देगा और 90% या 90% से ज़्यादा cases मे भी जब आपको exhaust से धुआ दिखाई देता है तो आपको अपना engine का काम कराना ही पड़ता है तो वैसे यह important point था जो कि बहुत से लोगा confusion था कि धुआ जो होता है तो I am sure आज के इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपका यह doubt clear हो गया होगा और आपको यह जो जानकारी थी वो अच्छी लगी होगी फ्रेंट्स वैसे आपको motorcycle के maintenance या किसी और भी point के उपर में कोई वीडियो चाहिए तो आप मुझे comment करके जरूर बताए मैं उसके उपर में detail वीडियो आपके लिए upload कर दूँगा और वैसे आपको car या फिर bike के maintenance लेटेड बहुत सारे वीडिय करके जरूर बताए इसके लागर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले मिलते अगले वीडियो में थैंक्स वर आचिंग इस वीडियो गुड़ बाई